हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग क्लास टेंथ में ट्रायंगल में एक लेक्चर हो चुका है और, और हम लोगों ने उसमें थेल्स थ्योरम के बारे में अच्छे से सीखा था, ठीक है, उसकी प्रूविंग हम लोगों ने समझा था। तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 6.1, ठीक है। इसको स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा हम लोग सिमिलैरिटी के बारे में समझेंगे कि सिमिलैरिटी आखिर है क्या, ठीक है। तो हम लोग ट्रायंगल की सिमिलैरिटी को समझेंगे कि ट्रायंगल की सिमिलैरिटी क्या होती है। जैसे हमने कहा कि कोई भी टू ट्रायंगल हैं, ठीक है, ट्रायंगल के बारे में अगर हमने बात किया कि अगर ट्रायंगल हैं, ठीक है, हमने कहा ट्रायंगल्स क्या हैं, ट्रायंगल आर सिमिलर, ठीक है। तो ट्रायंगल की सिमिलैरिटी के बारे में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे दो ट्रायंगल सिमिलर तभी होते हैं जब उन particular two angle corresponding to angle same हो, ठीक है, करस्पॉन्डिंग टू एंगल क्या हो, सेम हो। तो सिमिलरिटी ट्रायंगल की सिमिलरिटी टू टाइप की होती है। Type one angle angle similarity, angle angle similar, ठीक है, एंगल एंगल सिमिलरिटी होती है, okay, angle angle similarity and दूसरा क्या होता है, साइड एंगल साइड सिमिलरिटी होती है, साइड एंगल साइड सिमिलरिटी होती है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ हैं क्या, हम लोग इसके बारे में अच्छे से समझते हैं, ठीक है। तो एंगल एंगल सिमिलरिटी का मतलब ये हुआ, ठीक है, एंगल एंगल सिमिलरिटी का मतलब ये हुआ कि अगर मान लो एक ट्रायंगल ये है, ठीक है, आपके सामने ट्रायंगल है A B and that is C, और दूसरा ट्रायंगल क्या है पी क्यू एंड आर। तो इन दो ट्रायंगल अगर ये सिमिलर होंगे तो इसका मतलब ये है कि इसमें करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होंगे, दैट इज सेम होंगे। तो इसका क्या मतलब है कि ए की वैल्यू किसके इक्वल होगी, पी की। Suppose that A is equal to P, okay, and B is equal to क्या होगा, that is Q, B is equal to Q, okay. अगर दो ट्रायंगल में दो एंगल आपस में क्या हो गए, A equal to P and B equal to Q, तो ये किस टाइप की सिमिलरिटी को फॉलो करता है, एंगल एंगल सिमिलरिटी को फॉलो करता है। और यहाँ पे क्या है, साइड एंगल साइड, तो साइड एंगल साइड को समझते हैं, साइड एंगल साइड ये क्या है, तो यहाँ से देखो ये हमने एक ट्रायंगल लिया ए बी एंड सी, दूसरा हमने ट्रायंगल यहाँ पे क्या लिया पी क्यू एंड आर। अगर ये साइड एंगल साइड सिमिलर को फॉलो कर रहे होंगे तो साइड और बीच में क्या है, एंगल, तो इसका क्या मतलब है, यहाँ पे जो एक एंगल है ये किस दो साइड को लेकर के बना हुआ है, किन दो साइड को लेकर के बना हुआ है, ये ए बी है और ये क्या है ए सी। मतलब ये वाला एंगल अगर ए एंगल किसके इक्वल हो जाए, पी एंगल के इक्वल हो जाए, ठीक है, पी एंगल के इक्वल हो जाए, और जो ये एंगल है किन दो साइड को लेकर के बना है उसका रेशियो, मतलब यहाँ से इस वाले ट्रायंगल में A B, A B upon A C, A B upon A C is equal to क्या होगा, P Q, P Q upon P R होगा, ठीक है। अगर यहाँ पे जो एंगल इक्वल है और वो एंगल किन दो साइड को लेकर के बना हुआ है, अगर उसका रेशियो इक्वल होगा, मतलब ए से बी का ratio upon A C is equal to P Q upon P R, तो ये किस टाइप की सिमिलरिटी को फॉलो करता है, साइड एंगल साइड की सिमिलरिटी को फॉलो करता है। साइड एंगल साइड की सिमिलरिटी को क्या करता है, that is follow करता है। ये तो ट्रायंगल की सिमिलरिटी के बारे में हो गया। अगर हम अब इसी चीज़ को आगे अगर हम लोग क्वाड्रिलेटरल की सिमिलरिटी के बारे में बात करें कि दो क्वाड्रिलेटरल कब सिमिलर होंगे, ठीक है, तो हम लोग उस पर चर्चा करते हैं कि अगर क्वाड्रिलेटरल कब सिमिलर होंगे तो उसमें क्या कंडीशन होगी, ठीक है। तो अगर हमने कहा कि भाई अगर टू क्वाड्रिलेटरल आर सिमिलर, समझिएगा बात को, two quadrilateral, two quadrilateral are similar, are similar, तो अगर टू क्वाड्रिलेटरल सिमिलर हैं तो समझिएगा करेस्पॉन्डिंग एंगल सेम होंगे, ठीक है। पहली बात तो नंबर ऑफ साइड सेम होनी चाहिए। जैसे मान लो कोई भी अगर पेंटागन है, ठीक है, मान लो अगर कोई पेंटागन है, पेंटागन मीन्स फाइव साइड से क्लोज फिगर, ठीक है, तो पेंटागन मीन्स फाइव साइड होनी चाहिए, तो दोनों पेंटागन होने चाहिए पहली बात तो, ठीक है। तो वहाँ पे जो नंबर ऑफ साइड पहले भी क्या होनी चाहिए, हम लोग सबसे पहले क्या देखेंगे, number of side, number of side in both quadrilateral, in both quadrilateral are same. पहली कंडीशन ये, number of side in both quadrilateral are same, ये होना चाहिए। दूसरी बात, यहाँ पे corresponding angle are same, corresponding, corresponding angle are same, corresponding angle are same, ठीक है, ये हो जाएगा। तीसरी बात, यहाँ पे ratio of corresponding, ratio of corresponding side, corresponding side, ratio of corresponding side, ratio of corresponding side are same. अगर ये तीनों सिचुएशन को फॉलो करता है तो क्वाड्रिलेटरल क्या होंगे, सिमिलर होंगे। फॉर एग्जाम्पल समझिएगा, एग्जाम्पल से आपको चीज़ों को अच्छे से क्लियर कराता हूँ, ठीक है। हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल के तौर पे क्या ले लिया बेटा, एक हमने क्या ले लिया, this is the square A B C and that is D, okay. तो स्क्वायर है तो यहाँ पे ऑल एंगल क्या होंगे, 90 डिग्री होंगे, ऑल एंगल क्या होंगे, 90 डिग्री। और हमने इसकी साइड क्या ले ली, 4 centimetre, length of all side are equal 4 centimetre and 4 centimetre and 4 centimetre. एक हमने यहाँ पे फिर दूसरा स्क्वायर लिया, वो स्क्वायर क्या है, P Q R and S, ठीक है। तो ये भी स्क्वायर है, ठीक है, ये भी स्क्वायर है, तो यहाँ पे इसके एंगल क्या होंगे, दैट इज 90 डिग्री होंगे। अगर इसके 90 डिग्री एंगल हैं तो अब देखो हमने कहा कि क्या two, uh, squares are similar और नॉट, ठीक है, two square are similar और नॉट, तो ये भी आपका स्क्वायर है। अच्छा, इसकी साइड कितनी है, 8 centimetre, 8 centimetre, 8 centimetre and 8 centimetre, ठीक है। तो यहाँ से ये भी स्क्वायर है, तो अब पहली बात तो यहाँ पे नंबर ऑफ साइड क्या है, 4, इसमें भी नंबर ऑफ साइड क्या है, 4, ठीक है। ये भी हमारा स्क्वायर है और ये भी हमारा क्या है, स्क्वायर है, ओके। तो नंबर ऑफ साइड क्या है, इसमें भी 4 है और इसमें भी 4। तो पहली कंडीशन नंबर ऑफ साइड क्या है, 4, ये फॉलो किया, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल आर सेम, मतलब अगर ये 90 तो ये भी देखो 90, ओके। यहाँ पे सी एंगल 90 तो आर एंगल 90, ए एंगल 90 तो P angle 90 and B angle 90 degree, तो यहाँ से क्या है, क्यू एंगल 90 डिग्री। तो ये आपस में एंगल भी क्या है, सेम है। अब करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो, एंगल भी यहाँ पे क्या हो गए, एंगल्स, एंगल्स आर सेम, ठीक है, एंगल्स आर सेम, क्योंकि यहाँ पे ईच एंगल क्या है, 90 डिग्री है, तो यहाँ पे 90 डिग्री है तो एंगल सेम हो गए। थर्ड यहाँ पे कंडीशन क्या है कि corresponding ratio, ratio of their corresponding side. अब देखो यहाँ पे अगर ए डी को हम 4, ये भाई ये 4 सेंटीमीटर है, ये क्या है 8, तो 4 अपॉन 8, 1 अपॉन 2 होगा। फिर यहाँ पे देखो हमने डी सी ले लिया तो इसके करस्पॉन्डिंग क्या है, एस आर है, तो ये भी 4 अपॉन 8 आ गया, ठीक है। अगर हमने यहाँ पे फर्स्ट वाले में ये ले लिया ए बी तो 4 है, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल क्या ले लिया पी क्यू, तो ये भी क्या है 8 है, 4 अपॉन 8 हो गया, इज इक्वल टू यहाँ से बी सी कितना है 4, तो 4 अपॉन 8, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देखने को मिला कि ratio of corresponding side are equal, it means number of side corresponding their corresponding angle are equal and their corresponding ratio of their corresponding side are also equal. तो इस टाइप के क्वाड्रिलेटरल क्या कहलाएंगे, it is similar quadrilateral. Okay, clear है कि नहीं? सिमिलर मीन्स एग्जैक्ट कुछ कॉपी वहां पे हो रहा हो, सिमिलरिटी मीन्स कुछ सिमिलरिटी को फॉलो कर रहा हो, ठीक है। ओके, क्लियर है कि नहीं? तो यहाँ पे ये क्वाड्रिलेटरल की सिमिलरिटी हो गई और ट्रायंगल की सिमिलरिटी मैंने आपको बताई कि एंगल एंगल सिमिलर होता है और side angle side, two type की सिमिलरिटी होती है। ओके, सिमिलर का मतलब ये कह सकते हैं कि हाँ ये सिमिलर, अ, टू सिमिलर फिगर है, मतलब जो टू फिगर है वो क्या है, सिमिलर है, एग्जैक्ट उसी तरह से है, ठीक है। देखो दो वर्ड आपके सामने आएंगे, एक तो सिमिलर वर्ड आएगा, एक तो कॉन्ग्रुएंट वर्ड आएगा। सिमिलर का मतलब जैसे हमने कहा कि भाई ये ट्रायंगल है, ठीक है, इसकी साइड लेंथ मान लो 6 सेंटीमीटर है, और इसकी साइड लेंथ सिक्स सेंटीमीटर है, इसकी भी साइड लेंथ सिक्स सेंटीमीटर है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है। ओके, और एक हमने ट्रायंगल ऐसा बनाया जि-, जिसकी side length ten centimetre, ten centimetre, ten centimetre. तो ये यहाँ पे ऑल एंगल क्या होंगे, सिक्सटी सिक्सटी होंगे, तो ये सिमिलर होंगे। ये दो फिगर कैसे होंगे, सिमिलर होंगे, बट कॉन्ग्रेंट नहीं होंगे। कॉन्ग्रेंट जो वर्ड आपका आया हुआ है यहाँ पे फिलहाल के लिए जान लीजिए, कॉन्ग्रेंट का मतलब क्या है कि exact photocopy, exact means same size भी होना चाहिए, सब कुछ सेम होना चाहिए, तो वहाँ पे वो कॉन्ग्रेंट होता है। सिमिलर मीन्स ये भी ट्रायंगल है और ये भी ट्रायंगल है, तो यहाँ पे ट्रायंगल की अगर सिमिलरिटी की बात करोगे तो दो एंगल इक्वल होनी चाहिए। तो देखो अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो यहाँ पे सिक्सटी सिक्सटी होंगे कि नहीं होंगे, ऑल एंगल सिक्सटी डिग्री होंगे, तो यहाँ पे ये दोनों डायग्राम क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के सिमिलर हो जाएंगे। और साइड एंगल साइड मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ट्रायंगल में जब भी सिमिलरिटी की बात होगी तो वहाँ पे हम लोग दो एंगल आपस में इक्वल कराने की कोशिश करेंगे, ठीक है, या फिर, अ, साइड एंगल साइड, ठीक है। अगर एक एंगल इक्वल हो गया है तो यहाँ पे उस एंगल को जोड़ते हुए जो साइड का रेशियो है वो आपस में इक्वल होगा, लाइक this, ठीक है। और यहाँ पे ये क्या है, एंगल, दो एंगल एंगल सिमिलरिटी की अगर बात करते हैं तो ए इक्वल टू मान लो हमने पी प्रूव कर दिया, बी इक्वल टू क्यू, तो ये एंगल एंगल सिमिलर हो जाएगा। ओके, क्लियर है कि नहीं? अगर दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो वहाँ पे उस पर्टिकुलर ट्रायंगल में करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी सेम होता है। अगर हम इस ट्रायंगल की बात करें, किसकी, इस वाले ट्रायंगल की, और ये हमने कहा अगर ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं तो करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो सेम हो जाएगा, मतलब ए से बी, ए से बी, ए से B upon P Q, A से B upon P Q is equal to A से C upon A C upon P R, P R is equal to B C upon Q R, B C upon Q R. अगर दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो रेशियो ऑफ करस्पॉन्डिंग साइड क्या होता है बेटा, सेम होता है, ठीक है, क्लियर है कि नहीं? तो ये कहानी ट्रायंगल के सिमिलरिटी की हो गई और यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल के सिमिलरिटी की थोड़ी सी कहानी हो गई, ठीक है। अब चलिए हम इन क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, कुछ सिमिलरिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम है। यहाँ पे क्या कह रहा है कि all circle are, all circle are congruent या सिमिलर, ठीक है। अब देखिए सर्किल की बात हो रही है, समझिए बात को। सर्किल है तो सर्किल क्या एक टाइप का पॉलीगन है क्योंकि वहाँ पे इनफाइनाइट लेंथ होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे सर्किल है, ये मान लो इसकी रेडियस टू सेंटीमीटर सपोज that, और एक सर्किल है जिसकी रेडियस कितनी है, टेन सेंटीमीटर है। तो ये दोनों क्या होंगे, सिमिलर होंगे, कॉन्ग्रेंट नहीं होंगे। अगर कॉन्ग्रेंट होंगे तो एग्जैक्ट सेम रेडियाई की होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे ऑल सर्किल आर क्या हो जाएंगे, that is similar to each other. Okay, clear है कि नहीं? चलिए सेकंड क्या है, ऑल स्क्वायर आर सिमिलर या कॉन्ग्रेंट। अब फिर देखो स्क्वायर की बात आ गई, तो स्क्वायर में क्या है, जैसे हमने एक स्क्वायर लिया तो यहाँ पे वन सेंटीमीटर ले लिया साइड लेंथ, और एक दूसरा स्क्वायर लिया जिसकी साइड लेंथ टेन सेंटीमीटर ले लिया।
तो आप देखो ये एग्जैक्ट कॉपी थोड़े है, इसकी साइड लेंथ 1 सेंटीमीटर है और इसकी साइड लेंथ 10 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ साइड 4, यहाँ पे नंबर ऑफ साइड 4, और ऑल एंगल भी क्या होंगे 90 डिग्री, ऑल एंगल क्या होंगे 90 डिग्री, और करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो सेम होगा, तो ये फिगर कैसे होंगे similar to each other, means all square are similar to each other. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिमिलर हो जाएगा। ओके, क्लियर है कि नहीं, कंफर्म। चलिए तो थर्ड यहाँ पे देखो, थर्ड क्या कह रहा है point, all Triangles are similar. अगर मान लो यहाँ पे हम बात करते हैं कि यहाँ पे आइसोसेलेस ट्रायंगल को भरना है या फिर इक्विलेटरल ट्रायंगल को भरना है, तो यहाँ पे कह रहा है कि ऑल विच ट्रायंगल, आइसोसेलेस या इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो यहाँ पे क्या फिलअप करना होगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल। इक्विलेटरल ट्रायंगल क्यों होगा, क्योंकि आपको पता है कि अभी यहाँ पे एंगल एंगल सिमिलरिटी, ठीक है। अगर हम आइसोसेलेस की ट्रायंगल की बात करते हैं तो आइसोसेलेस में मान लो कोई भी स्टूडेंट है, कहा कि भाई ये 50 डिग्री है, ये 50 डिग्री है, ठीक है, और ये कुछ होगा मान लो 50 50 100 100, ये 80 आ गया। अब किसी बंदे ने क्या किया, ये तो आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया ना, किसी बंदे ने क्या किया कि ये इसको ले लिया 30, इसको ले लिया 30, और यहाँ पे कितना तीस तीस साठ, ये 120 हो गया। तो अब यहाँ पे दोनों आइसोसेलेस ट्रायंगल कहलाएँगे, लेकिन क्या यहाँ पे एंगल एंगल सिमिलरिटी को फॉलो कर रहा है? आपने कहा नहीं, बिल्कुल नहीं कर रहा है, एंगल एंगल सिमिलरिटी को ये बिल्कुल फॉलो नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे इक्विलेटरल के केस में क्या होगा, ये सिमिलर होंगे। इक्विलेटरल के केस में क्या होंगे बेटा, similar to each other. Equilateral triangle के केस में सिमिलर क्यों होगा, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल के केस में यहाँ पे जो हमारे एंगल होते हैं ऑल एंगल 60 डिग्री होते हैं। यहाँ पे सब क्या होंगे, 60 डिग्री होंगे। तो यहाँ पे 60 डिग्री, कोई भी दुनिया के दो ट्रायंगल ले लो जो इक्विलेटरल हो, साइड लेंथ कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे हमने यहाँ पे एक एग्जांपल दिया 6 सेंटीमीटर वाला और 10 सेंटीमीटर वाला, ठीक है, तो 6 वाला और 10 वाला, तो इस सिचुएशन में क्या है कि यहाँ पे ये दोनों ट्रायंगल कैसे हैं, सिमिलर टू ईच अदर। क्यों? क्योंकि ऑल एंगल 60 डिग्री हैं, इसलिए क्या है, सिमिलर टू ईच अदर। बात समझ में आई कि नहीं, यस और नो, क्लियर है, ठीक है। तो Similar Figure समझ में आ रहा है कि यहाँ पे सिमिलर मीन्स यहाँ पे एग्जैक्ट ये कह सकते हैं कि मिलता जुलता उसी से, ठीक है, ओके। चलिए ना लास्ट में यहाँ पे क्या दे रखा है, two polygon, two polygon means number of sides क्या है, एन, ठीक है। ऐसे पॉलीगन जिसमें एन साइड्स हैं, two polygon of same number of sides are similar, ठीक है, and their corresponding angle are, their corresponding angle. अगर मान लो two polygon are number of sides are similar, ठीक है, नंबर ऑफ साइड सिमिलर है, मतलब पहले वाले पॉलीगन में मान लो 10 साइड है, दूसरे वाले पॉलीगन में भी 10 साइड है, तो उस सिचुएशन में सिमिलर है। तो क्या कह रहा है कि देयर करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर क्या होंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होंगे सर, करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है। तो their corresponding angle are equal, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, okay. Their corresponding angle are equal and their corresponding side are proportional.
ठीक है, करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो क्या होगा, सेम होगा। क्लियर है कि नहीं? अभी हमने क्वाड्रिलेटरल की कंडीशन बताई कि नहीं, अगर टू क्वाड्रिलेटरल सिमिलर होंगे तो नंबर ऑफ साइड्स इक्वल होनी चाहिए और करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होना चाहिए और ratio of their corresponding side वो भी आपस में क्या होना चाहिए बेटा, इक्वल होना चाहिए। यस और नो, बात क्लियर है कि नहीं? कोई कंफ्यूजन तो नहीं किसी तरह की, बोलो। ठीक है, तो यहाँ पे ये फिलिंग द ब्लैंक्स था, थोड़ा सा सिमिलरिटी का भी मैंने आपको अच्छे से नॉलेज दे दिया कि हाँ सिमिलर फिगर क्या कहेंगे, तो सिमिलरिटी और कॉन्ग्रुएंटी में, कॉन्ग्रुएंसी में डिफरेंस है। दो फिगर सिमिलर होंगे तो यहाँ पे मतलब अब हमने इतना छोटा सा ट्रायंगल बना दिया, इतना छोटा सा ट्रायंगल बना दिया तो सिमिलर हो गए। अगर कॉन्ग्रुएंट की बात करता तो एग्जैक्ट टू कॉपी, बस फोटो कॉपी समझ लीजिए, किसी भी चीज़ का फोटो कॉपी निकला रहे हो वो आपका कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है बात कि नहीं बेटा, कंफर्म? ओके, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम लोगों का, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड आपको दिख रहा होगा, give two different example of pair of similar figure. ठीक है, आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट एग्जांपल देना है सिमिलर फिगर के एंड नॉन सिमिलर फिगर के। अगर हम बात करते हैं सिमिलर फिगर के, ठीक है, अगर हम बात करते हैं सिमिलर फिगर, तो सिमिलर फिगर आपको मैंने अभी अभी सब कुछ अच्छे से बता दिया है। ठीक है, सिमिलर फिगर में हमने क्या ले लिया, यहाँ पे ले लिया two equilateral triangle, two equilateral triangle, equilateral triangle whose side length, whose side length 4 centimeter and 5 centimeter and 5 centimeter, 4 centimeter and 5 centimeter। ठीक है, डायग्राम ड्रॉ कर दीजिए। This is the equilateral triangle A B C, यहाँ पे that is P P Q R. तो अकॉर्डिंग टू दिस मतलब यहाँ पे unknown length 4 centimetre, this is the 4 centimetre, 4 centimetre and this is the 4 centimetre and this is the length is 5 centimetre, 5 centimetre and 5 centimetre. Okay, but equilateral triangle it means all angle 60 degree, all angle क्या होंगे 60 डिग्री। तो ये हमारा क्या हो गया, this is the diagram of similar triangle हो गया। ठीक है, या आप कुछ भी लिख सकते हो, लिख सकते हो कि, अ, सर्किल है ना, सेम रेडियाई, ठीक है, टू, अ, सर्किल्स हो सेम रेडियाई, ऐसा भी कर सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पे क्या बताना है, non similar figure, non similar figure. अब दो डायग्राम आपको ऐसे बताना है जो सिमिलर नहीं है, तो आप क्या कर दो, नॉन सिमिलर फिगर के लिए आप आराम से बता सकते हो। मान लो आपने लिख दिया कि एक लिख दिया यहाँ पे ट्रायंगल, एक आपने क्या लिख दिया ट्रायंगल, दूसरा क्या लिख दिया स्क्वायर, दूसरा क्या लिख दिया स्क्वायर, ठीक है, अब देखो ट्रायंगल में तो थ्री साइड्स होंगे और यहाँ पे स्क्वायर में फोर साइड्स होंगे। ठीक है, तो अब ये किसी भी तरह से क्या होंगे, सिमिलर नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ साइड ही नहीं मैच कर रहा है। ठीक है, नंबर ऑफ साइड यहाँ पे थ्री है, नंबर ऑफ साइड यहाँ पे क्या है, फोर है। तो ये हमारे कैसे फिगर हो गए, this is a non similar figure हो गए। यस और नो। ठीक है, तो सिमिलर फिगर मीन्स आपको जो मैंने अभी इसके पहले जस्ट आपको चीज़ बताई है कि हम लोग सिमिलरिटी कैसे चेक करते हैं, उसी के बिहाफ पे आप सिमिलर फिगर का एग्जांपल दे सकते हो। और नॉन नॉन सिमिलर पूछा है तो आप खुद भी अपने आप से ले सकते हो कि यहाँ पे भाई हमने ट्रायंगल ले लिया, ट्रायंगल एंड स्क्वायर क्या होंगे, या triangle and any type of quadrilateral are non similar. Okay, clear है कि नहीं? या कोई बंदा कहेगा सर हम यहाँ पे रेक्टेंगल ले लेते हैं, और किसी ने कहा हमसे कि रेक्टेंगल ले लीजिए और यहाँ पे ट्रेपेजियम ले लीजिए। ठीक है, रेक्टेंगल एंड ट्रेपेजियम ले लिया हमने, तो रेक्टेंगल एंड ट्रेपेजियम क्या, अब रेक्टेंगल में ऑल एंगल 90 डिग्री होंगे, बट ट्रेपेजियम में क्या होंगे, टू साइड्स आर पैरेलल, तो करस्पॉन्डिंग एंगल तो इक्वल होंगे नहीं, क्योंकि यहाँ पे कोई एंगल 90 डिग्री वैसे भी नहीं है। तो यहाँ पे ये भी क्या है, ये भी एग्जाम्पल किसका है, नॉन सिमिलर का है। ये किसका एग्जाम्पल है, नॉन सिमिलर का है। ठीक है, तो ये कंडीशन हो सकती है। ओके, क्लियर है बात करें तो यहाँ पे सेकेंड क्वेश्चन का ये हमारा जवाब हो गया कि give two different example of pair similar figure and non similar figure, ये हो गया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे थर्ड क्या कह रहा है, state whether the following quadrilateral are similar और नॉट। इस दोनों क्वाड्रिलेटरल को देख के बताना है कि ये सिमिलर है या नहीं है। चलिए हम इसको यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं। अच्छा ये बताओ, अगर ये दोनों डायग्राम सिमिलर कंडीशन को फॉलो किया, अगर ये दोनों डायग्राम सिमिलर कंडीशन को फॉलो किया तो जाहिर सी बात है यहाँ पे नंबर ऑफ साइड सेम होगा। तो आपने कहा सर नंबर ऑफ साइड तो सेम है, इसमें भी कितनी साइड होंगी, फोर, और इसमें भी कितनी साइड होंगी, फोर, ये तो फॉलो कर रहा है। और करस्पॉन्डिंग एंगल आर सेम, ये बेटा क्या है 90, ये क्या है 90, ये क्या है 90 और ये क्या है 90। यहाँ पे it is a parallelogram, कुछ होगा बट 90 तो नहीं होगा, कुछ होगा बट 90 नहीं होगा। मतलब यहाँ पे angle P, angle P angle R के इक्वल है, है ना, अपोजिट एंगल तो सेम होगा ही होगा, angle P equal to R but not equal to 90 degree, या angle Q is equal to angle R S not equal to 90 degree. तो यहाँ पे सेकंड वाली कंडीशन ही क्या कर दिया भाई, फॉलो नहीं किया। यहाँ पे corresponding angle are not equal, यहाँ पे रीजन लिखना चाहोगे तो क्या लिख सकते हो, corresponding, corresponding angle, corresponding angle are not equal, corresponding angle are not equal, corresponding angle are not equal. और जो थर्ड कंडीशन है रेशियो ऑफ करस्पॉन्डिंग साइड, हालांकि सेकंड वाली कंडीशन को फॉलो नहीं कर रहा है, तो ये दोनों क्वाड्रिलेटरल क्या होंगे, are not similar to each other. आप यही भी बता सकते हो, नो डाउट। ठीक है, थर्ड कंडीशन अगर आप पूरा करना चाहते हो तो लिख सकते हो, ये क्या है 1.5 और ये क्या है 3, तो 1.5 रेशियो 3 कितना आएगा, डेसिमल हटेगा 30 आएगा, तो ये आ जाएगा 1/2।
ठीक है, वन अपान टू। तो देखो ये one point five upon three किया, ये भी one point five upon three, ये भी one point five upon three, ये भी वन पॉइंट फाइव अपान में थ्री। तो यहाँ पे वन पॉइंट फाइव अपान में थ्री करोगे तो वन अपान टू आएगा। वन अपान टू करस्पॉन्डिंग रेशियो तो सेम आ रहा है, बट सेकंड वाली कंडीशन को फॉलो नहीं किया, तो सेकंड वाली कंडीशन को फॉलो नहीं किया, इसका मतलब ये हमारे क्या हो जाएंगे, आर नॉट सिमिलर। यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल क्या होंगे, और not similar to each other. ठीक है, यहाँ पे क्या होंगे बेटा, not similar to each other. बात क्लियर है कि नहीं, यस और नो। क्वाड्रिलेटरल क्या होंगे बेटा, quadrilateral, quadrilateral are non similar. Clear है? जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखाया है उसी कॉन्सेप्ट का यूज करके यहाँ पे इस छोटे-छोटे प्रॉब्लम यहाँ पे बने हुए थे, हम लोगों ने उसको सॉल्व किया और अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। बात क्लियर हुई कि नहीं, यस और नो, कंफर्म है अच्छे से? चलिए इतनी सी बातें समझ में आ गई, ओके कंफर्म। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, एक्सरसाइज 6.2, एक्सरसाइज 6.2 में जो डायग्राम में आपको दिख रहा होगा, ठीक है, diagram number 1 and diagram number 2। ठीक है, अब इसमें क्या होगा, थेल्स थ्योरम का यूज होगा। जो मैंने थेल्स थ्योरम का प्रूफ आपको अच्छे से बताया था और उससे जो रिजल्ट निकल के आए थे, हमने कहा था उसको आप अच्छे से लर्न कर लीजिएगा, उसको समझ लीजिएगा। तो यहाँ पे देखो ये डायग्राम है, यहाँ पे क्या कह रहा है, in diagram 1 and 2 D is parallel to, ये वाली साइड इसके क्या है, पैरेलल है। ठीक है, ये वाली साइड इसके पैरेलल है। And find B E C, find क्या करना है, ई सी, ई सी कहाँ है, ई से सी, ये वाली साइड फाइंड करना है। देखो यहाँ पे हम लोग रेड कलर से इसको मेंशन कर दिए, ई सी फाइंड करना है। और इसमें फाइंड ई सी एंड इस वाले डायग्राम में ए डी फाइंड करना है। इसमें क्या फाइंड करना है, ए डी। ठीक है, इसमें क्या फाइंड करना है, ए डी। क्लियर है कि नहीं? तो अब देखो यहाँ पे ये इस प-, अगर हम लोग पहले फर्स्ट पार्ट की बात करते हैं, ठीक है, समझिएगा अच्छे से। In triangle A B C according to Thales theorem, according to, according to Thales theorem, Thales theorem या BPT, basic proportionality theorem, BPT, okay, BPT, according to Thales theorem, इस ट्रायंगल में क्या हो रहा है बेटा, डीई किसके पैरेलल है, डीई पैरेलल टू बीसी है सर। अगर डीई बीसी के पैरेलल हुआ तो इसका मतलब ये ए से डी का रेशियो, ए से डी का रेशियो अपॉन ए से डी का ratio upon DB, upon DB is equal to ए से ई का रेशियो अपॉन ई सी, ये क्या होगा, दैट इज इक्वल होगा। यस और नो, बात क्लियर है कि नहीं, कंफर्म, अच्छे समझ में बात आ गई नहीं। अब यहाँ पे ये थेल्स भैया ने बताया था कि अगर किसी भी ट्रायंगल में बेस के पैरेलल, इसके पैरेलल अगर कोई अदर लाइन है और दोनों साइड को किसी पॉइंट पे कट कर रहा है तो उसका रेशियो ऑलवेज क्या होता है, इक्वल होता है। इस रिजल्ट को मैंने प्रूव भी किया है और इसको दिमाग में रखना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ए से डी, जो देखो यहाँ पे 1.5 लिखा हुआ है, ये ए से डी है, इसको हम आगे यहाँ पे सॉल्व करते हैं। ए से डी, ए से डी कितना है 1.5, देखो यहाँ पे ये वाली 1.5 है, और डी से बी कितना है बेटा, that is 3 is equal to, और ए से ई 1 सेंटीमीटर अपॉन ई से सी अननोन है, ई से सी क्या है अननोन। अब यहाँ से क्या करोगे, आप यहाँ से डेसिमल को हटाओगे और नीचे कितना आएगा, 0 आएगा। 15 वन जा 15 और 15 टू जा, तो 1 upon two is equal to 1 upon E C. तो यहाँ से बाई क्रॉस मल्टीप्लिकेशन तो E C is equal to E C one जा ई सी आ जाएगा is equal to 2 centimetre आ गया। कितना आ गया, दैट इज 2 सेंटीमीटर। ओके, तो ये ई सी की वैल्यू इस फर्स्ट डायग्राम से कितना आ जाएगा, 2 सेंटीमीटर। कॉन्सेप्ट क्या यूज किया, थेल्स थ्योरम को यूज किया। थेल्स थ्योरम ने जो कहा था उसी को हमने यूज किया। ओके, चलिए ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इस रिजल्ट को यूज करना है और इसमें जो भी वैल्यू दे रखी थी उसी के भी यहाँ पे हमने जो वैल्यू गिवन है उसको पुटअप किया, अननोन वैल्यू ऑटोमेटिक निकल जाएगी। ठीक है, अगर आपको याद आ रहा होगा तो थेल्स थ्योरम से हमने दो रिजल्ट और निकाल के बताए थे। ठीक है, तो वो भी माइंड में होने चाहिए, वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम लोग वहाँ पे यूज कर लेंगे। बात क्लियर है कि नहीं, यस और नो। ठीक है, अब चलिए हम लोग इन सेकेंड डायग्राम की बात करते हैं, क्योंकि सेकेंड डायग्राम में आपसे क्या कहा है, calculate the value of AD, calculate the value of AD. ठीक है, तो यहाँ पे सेकेंड डायग्राम का क्वेश्चन हम यहीं पे सॉल्व करते हैं। तो ये एडी, एडी अपॉन क्या होगा सेकेंड डायग्राम में, अकॉर्डिंग टू थेल्स थ्योरम या BPT, AD upon DB is equal to that is AE upon EC, AE upon EC। ठीक है, AE upon EC। AD की वैल्यू क्या है सर मालूम नहीं, एडी मालूम नहीं। डीबी क्या है देखो, डीबी 7.2 है, 7.2 पुटअप कर दिया, is equal to AE कितना है बेटा 1.8 है, ईसी कितना है 5.4 है। अब देखो डेसिमल से डेसिमल हट जाएगा और 18 वन जा 18, 18 थ्री जा कितना होता है 54। तो यहाँ से फाइनली क्या आएगा, देखो यहाँ पे सॉल्व कर देते हैं, AD upon 7.2 is equal to क्या आएगा, 1 अपान में 3 आएगा। अब देखो जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो 3 A D is equal to क्या आ जाएगा 7.2। तो यहाँ से A D is equal to बेटा कितना आएगा 7.2 अपान में 3। तो यहाँ पे देखो डेसिमल हटेगा तो क्या आएगा 0 आएगा, फिर किससे कैंसिल होगा 3 टेन जा थर्टी और थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो A D is equal to कितना आ गया, ट्वेंटी फोर अपॉन में ten is equal to that is कितना आ गया, टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि इस वाले डायग्राम में भी मैंने थेल्स थ्योरम का सिंपल सा कॉन्सेप्ट यूज किया और इसमें भी हमने थेल्स थ्योरम के सिंपल कॉन्सेप्ट को यूज किया और यहाँ पे अननोन साइड लेंथ जो थी वो हमने कैलकुलेट कर लिया। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? यस और नो, क्लियर है? ठीक है, ओके। थेल्स थ्योरम का यूज करने के बाद यहाँ पे ये फाइनल रिजल्ट आ गया, कंफर्म। चलिए आपको इतनी सी बातें समझ में आ गई होंगी। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, सेकंड प्रॉब्लम क्या कहता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन में दिख रहा होगा, कह रहा है कि E and F are point on the side P Q and P R respectively of a triangle P Q R, ठीक है, respectively of a triangle P Q R. तो यहाँ पे ट्रायंगल क्या है, पी क्यू आर है, ठीक है, समझिएगा। For each of the following cases state whether E F is parallel to Q R, मतलब यहाँ पे कन्वर्ज ऑफ थेल्स थ्योरम को प्रूव करना है। क्या प्रूव करना है? कन्वर्ज ऑफ थेल्स थ्योरम को प्रूव करना है, ठीक है। तो यहाँ से समझिएगा, यहाँ पे हमने एक डायग्राम को ड्रॉ किया, ठीक है, डायग्राम को बना लिया बेटा। ये क्या है, P Q R, this is the diagram, ठीक है। तो यहाँ पे ई एंड एफ, ई कहाँ पे है, पी क्यू पे, इन्होंने बोला है देखो E and F are point on the side P Q and P R, यहाँ पे एफ यहाँ पे है, ठीक है, तो यहाँ पे इसको इससे मिला दो, ठीक है। तो आपको प्रूव करना है, we shall prove E F is parallel to, E F किसके पैरेलल है, E F is parallel to, E F is parallel to Q R. अगर ये बात इट इज ट्रू, अगर ये बात सत्य है तो इसका मतलब यहाँ पे पी ई का ratio upon E Q is equal to P F upon F R आना चाहिए, ठीक है। If, if E F is parallel to, E F is parallel to Q R, it means क्या होना चाहिए, इट मीन्स यहाँ पे P E, P E ratio E Q is equal to P F ratio F R आना चाहिए। क्या आना चाहिए, एफ आर। तो बेटा पी ई की वैल्यू क्या दे रखी है आपको, दे रखी होगी यहाँ पे थ्री पॉइंट नाइन आपको दिख रहा होगा, अपॉन ई क्यू कितना दे रखा है, दैट इज थ्री सेंटीमीटर, यहाँ पे हमने थ्री सेंटीमीटर रख दिया। अब जब कैलकुलेशन करेंगे तो वहाँ पे यूनिट को नहीं पुटअप करते हैं। पी एफ कितना है, three point six centimetre equal to हमने क्या लिखा, थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। या एफ आर कितना है, टू पॉइंट फोर, ठीक है। हालांकि हम लोग यहाँ पे इन दोनों को अलग-अलग कैलकुलेट करेंगे तभी हम वहाँ पे कंपैरिजन कर पाएंगे कि इक्वल है या नहीं इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पे इक्वल मत लगाइए, हमने सबसे पहले P E upon E Q को कैलकुलेट करना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या है, ये डेसिमल हटेगा तो कितना आएगा, जीरो आएगा। तो थ्री टेन जा ये आ जाएगा और थ्री वन जा थ्री और थ्री थ्री जा नाइन, तो तेरह बटे कितना आ गया, दस आ गया। ये किसकी वैल्यू आ गई सर, ये P E upon E Q की वैल्यू आ गई। पी ई अपान किसकी वैल्यू आ गई, ई क्यू की वैल्यू थर्टीन अपान टेन आ गई, क्योंकि ये मिनिमम सिंप्लीफिकेशन है। यहाँ पे देखो ये P F upon F R, तो ये डेसिमल से डेसिमल हटा दो, फिर क्या बचेगा, फोर से कैंसिल हो जाएगा, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स एंड फोर सिक्स जा, ठीक है, फिर थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स। तो यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, this is a three by two, तो ये थर्टीन अपॉन टेन है, ये थ्री बाई टू है, तो क्या ये दोनों इक्वल आ रहे हैं? आपने कहा नहीं सर, ये इक्वल बिल्कुल नहीं आ रहे हैं, मतलब P E upon E Q not equal to क्या है, P F upon F R है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, E F is not parallel to, E F is not parallel to क्या हो जाएगा, क्यू आर हो जाएगा। इस सिचुएशन में पहले वाले केस में तो नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पे पहले वाले केस में नहीं होगा। तो केस वन में E F is not parallel to Q R, E F is not parallel to Q R, yes और नो, ठीक है, क्योंकि अगर पैरेलल होता तो ये रेशियो आपस में इक्वल आता है, ठीक है, कन्वर्ज ऑफ थेल्स थ्योरम को फॉलो करता। बेटा बात क्लियर है कि नहीं, यस और नो। पहले पार्ट को, पहले पार्ट का सोल्यूशन अच्छे से समझ में आ गया ना। तो यहाँ पे जो वैल्यू दे रखी है उसी के अकॉर्डिंग रेशियो निकालना है। दूसरे में क्या कह रहा है, देखो P E and Q, Q E, P F and R F, ये दोनों चीज़ें दे रखी है, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, इस कैलकुलेशन को करते हैं सेकेंड पार्ट को, ठीक है। तो सेकेंड पार्ट की कैलकुलेशन हम लोग अच्छे से सॉल्व करते हैं। तो डायग्राम आपके सामने था, आपने इसको समझा, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, पी ई और पी ई और क्यू ई का रेशियो निकालेंगे, है ना। तो यहाँ पे फॉर सेकेंड पार्ट, तो पी ई अपॉन क्यू ई का रेशियो क्या आएगा बेटा, ये फोर है अपान फोर पॉइंट फाइव है, तो डेसिमल हटाओगे जीरो आएगा। फोर एट जा, और यहाँ पे किससे कैंसिल होगा, फोर से नहीं, ये फाइव से कैंसिल होगा। फाइव, फाइव नाइन जा कितना होता है, फोर्टी फाइव, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव एट जा फोर, सॉरी फाइव टेन जा होगा, फाइव कितना होगा, फाइव से कैंसिल करना है ना, तो फाइव से इसको कैंसिल कर दो, एक मिनट, ये फोर्टी है, ये कितना है, forty upon nine, forty five है। तो बेटा फाइव का टेबल जब पढ़ोगे तो फाइव नाइन जा कितना होता है, फोर्टी फाइव, और फाइव एट जा कितना होता है, फोर्टी। तो ये क्या आ गया, एट अपॉन नाइन आ गया। क्या आ गया बेटा, एट अपॉन नाइन। तो हमने इन दोनों का रेशियो लिया तो एट अपॉन नाइन आ गया। अब देखो यहाँ पे पी एफ और आर एफ का रेशियो लो, तो P F raise to P F raise to R F, तो बेटा क्या आ जाएगा, पी एफ की वैल्यू तो एट है और ये नाइन, तो ये लोवेस्ट फॉर्म में पहले से दे रखा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन दोनों से कंक्लूजन क्या निकल के आता है कि जो P E upon Q E है वो इक्वल टू है P F upon P F upon R F, P F upon R F equal to eight upon nine. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये सिचुएशंस दे रखी है तो जाहिर सी बात है यहाँ पे लाइंस क्या होंगी, पैरेलल टू ईच अदर। मतलब सेकेंड वाले केस में, यहाँ पे सेकेंड वाले केस में E Q is parallel to Q R होगा, क्योंकि यहाँ पे Thales theorem, converge of Thales theorem को फॉलो कर रहा है। तो E F is parallel to Q R हो जाएगा, E F is parallel to क्या होगा, क्यू आर हो जाएगा। तो सेकेंड सिचुएशन में E F is parallel to क्या होगा बेटा, क्यू आर हो जाएगा। यस और no, E F is parallel to Q R हो जाएगा। अब देखो हम लोग थर्ड पार्ट को फटाफट कैलकुलेट कर लेते हैं, बात क्लियर है कि नहीं। तो सिंपल सा यहाँ पे बट रेशियो निकालना है और ये कैलकुलेशन आप जितना फास्ट कर लें, ठीक है। तो थर्ड वाले में यहाँ पे क्या कह रहा है, थर्ड वाले में देखते हैं क्या दे रखा है। देखो थर्ड वाले में क्या है, P Q one point two eight और P R, P Q one point two eight, समझिएगा यहाँ पे पी से क्यू, इस डायग्राम को देखिए अच्छे समझिए बेटा, ठीक है। जो हम लोगों ने थेल्स थ्योरम से रिजल्ट निकाले थे ना, पी क्यू ये पूरा दे रखा है upon P R, P R का मतलब क्या हो गया, पी क्यू ये हो गया और पी आर इधर देखिए ये वाला पूरी होल साइड, ठीक है, पी आर ये पूरा कंप्लीट। और यहाँ पे पी ई कितना है, पी से ई छोटा वाला ये साइड अपान पी ई ये और पी एफ ये, पी एफ का मतलब ये हो गया छोटी के लिए साइड, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे हमने आपको रिजल्ट बताया था कि अगर आप डायरेक्टली करना चाहें तो ये भी थेल्स थ्योरम का एक रिजल्ट निकल के आया था अकॉर्डिंग टू बीपीटी। तो यहाँ smallest P E upon P Q कर सकते हैं और P F upon P R कर सकते हैं। तो देखो हम लोग ये कैलकुलेशन यहीं पे निपटा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पी क्यू ये है और पी आर ये है, पी ई ये है। तो देखो पी ई मतलब छोटी वाली साइड, तो हम लोगों ने यहाँ पे पी ई लिखा अपान पी ई लिखा अपान पी क्यू। तो पी क्यू कितना है, P E upon P Q. तो पी ई अपान पी क्यू कितना आएगा, पी ई की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, जीरो पॉइंट वन एट दे रखी है, और पी आर, पी क्यू की वैल्यू कितनी है, वन पॉइंट टू एट है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आप क्या करो, डेसिमल से डेसिमल हट जाएगा, उसके बाद क्या आएगा, ये वन टू एट है, टू से कैंसिल कर दो, टू नाइन जा एट्टीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फोर जा एट, तो ये क्या आ गया, this is the nine upon sixty four आ गया। अब देखो यहाँ पे दूसरा बात क्या है, ये स्मॉलेस्ट साइड पी एफ, हमने क्या लिया, पी एफ लिया, ठीक है। थेल्स थ्योरम को याद करिए, स्मॉलेस्ट साइड पी एफ और whole side that is P R, तो value of P R, P R ये हो गई value of P R, okay. तो पी एफ कितना है, that is P F is equal to zero point three six and P R is equal to क्या है, टू पॉइंट फाइव सिक्स, ओके। तो डेसिमल से डेसिमल जाएगा, फिर फोर नाइन जा कितना होगा, थर्टी सिक्स, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो यहाँ पे क्या जाएगा, that is nine upon sixty four. तो आप देख पा रहे होंगे कि ये भी नाइन अपॉन सिक्सटी फोर है और ये भी नाइन अपॉन सिक्सटी फोर है। तो यहाँ पे इस सिचुएशन में भी रेशियो सेम आ रहा है, तो थर्ड वाली सिचुएशन में भी क्या होगा, E F is parallel to Q R होगा। यस और no, E F is parallel to क्या होगा, क्यू आर होगा। ठीक है, क्लियर है कि नहीं, यस और नो कंफर्म, अच्छी चीज़ समझ में आ गई ना। चलिए, तो आपको ये सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी। एक बार थेल्स थ्योरम आपको फिर रिमाइंड करा दे रहे हैं कि इससे जो थ्री रिजल्ट बन के आए थे वो क्या आए थे। ओके, तो यहाँ पे देखिए हमने क्या लिया था, ये ट्रायंगल लिया था। ओके, मेन देखिएगा यहाँ पे ये ए है, ये बी है, ये सी है, बहुत फास्ट सोचना है यहाँ पे। ये हमारा डी और ये हमारा ई है, ये इसके पैरेलल है। तो देखो यहाँ पे ए डी, मतलब पहला क्या आया था, ए डी का रेशियो, मतलब first A D upon D B, इस चीज़ को तो हमने प्रूव किया था, ए ई अपॉन ई सी, ये पहला रिजल्ट आ गया था उससे। दूसरी बात, ए डी स्मॉलेस्ट वाली साइड ए से डी अपॉन इसी की लार्जेस्ट ए से B is equal to smallest A E, smallest A E upon A C largest. ठीक है, ये हो गया था। सेकेंड रिजल्ट ये हमारा आया था। ओके, इसी के हेल्प से आया था। थर्ड रिजल्ट में देखिए यहाँ पे smallest D B, smallest D B लिखा upon largest A B, largest क्या हुआ A B is equal to smallest क्या हुआ ई सी, स्मॉलेस्ट क्या हो गया ई सी अपॉन लार्जेस्ट क्या हुआ ए सी। तो ये थ्री रिजल्ट निकल के आए थे, ये आपको अच्छे से माइंड में रखना है। ओके, क्लियर है कि नहीं, बात समझ में आ गई ना अच्छे से। ओके, ये सारी चीज़ें रिवाइज कर लीजिए, बाकी की प्रॉब्लम हम लोग नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करेंगे। Thank you.